Badaun से Varanasi पहुंचे सपा से सांसद Dharmendra Yadav ने मौजूदा सरकार को घेरते हुए Banaras की खस्ताहाल सड़कों और कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया। यूपी में लगातार हो रहे एनकाउंटर्स पर बोलते हुए Dharmendra Yadav ने कहा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जब सदन में खड़े होकर ठोक देने को कहेंगे तो पुलिस उन्हें खुश करने के लिए ठोक रही है। Banaras में हो रहे बदलाव पर Dharmendra Yadav ने कहा कि Banaras की जनता मुझसे ज़्यादा अच्छे तरीके से जानती है कि अब स्थिति कैसी है। मैंने तो Banaras में पहले ऐसे गड्ढे कभी नहीं देखे कि ऐसी स्थिति सामने आई हो। टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले के आरोपी आरोग्य मंदिर की सी एम डी नारी राडिया पर बोलते हुए Dharmendra Yadav ने कहा कि इस आरोग्य मंदिर का उद्घाटन मुख्यमंत्री ने क्यों किया ये तो वही जाने। भाजपा वाले चुनाव के पहले बातें कुछ और करते हैं और चुनाव के बाद कुछ और।
देखिए, Banaras के बदलाव के बारे में Banaras के लोग हमसे बेहतर जानते होंगे। तो शायद Banaras में इतने गड्ढे मैंने कभी नहीं देखे थे जो कल मुझे देखने को मौका मिला। और बाकी क्या बदलाव हुआ ये Banaras के लोग बेहतर समझ सकते हैं। टू जी जब मैं लोकसभा में था दो हज़ार चौदह से पहले बहुत सुनता था, लेकिन उन्नीस आ गई, पाँच साल की पूरी सरकार निकल गई, एन डी ए टू भी शुरू हो गया, लेकिन अभी तक तो टू जी का कुछ निकाल नहीं पाए, अभी तक कुछ नहीं निकाल के ला पाए। तो ये लोग चुनाव से पहले कुछ बातें करते हैं, चुनाव के बाद कुछ करते हैं। देखिए, योगी ने क्या कहा, ओवैसी जी ने क्या कहा, मैं उसमें नहीं जाना चाहता। मैं ये जानता हूं कि जनता ने जो चुना है विकास, तरक्की, खुशहाली के लिए चुना है, विकास के लिए चुना है, वो करके देना चाहिए। और वो अपनी जिम्मेदारी जब नहीं निभा पा रहे तो तरह तरह की कहानियां पढ़ रहे हैं, उन कहानियों से जनता आज ही आ जाएगी और आ गई है। और नौजवान मांग रहा है रोजगार, उसके बारे में जवाब देना चाहिए सरकार को। तो मैं समझता हूँ जितनी भी अराजकता हो सकती थी प्रदेश के अंदर वो वर्तमान सरकार में है। और इसलिए मैं पत्रकार मित्रों से भी कहूंगा कि जो जनता की जरूरत के सही मुद्दे, उन मुद्दों की तरफ आप लोगों को भी ध्यान आकर्षित करना चाहिए। देखिए, दो हज़ार बाईस में माननीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी ही न केवल चुनौती देगी बल्कि चुनौती के साथ साथ सरकार को बदलेगी और एक बार फिर उत्तर प्रदेश के अंदर समाजवादी सरकार बनेगी माननीय अखिलेश जी के नेतृत्व में, और जनता के संघर्ष और सहयोग और समर्थन से बनेगी। जब सदन के अंदर खड़े होकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कहेंगे कि ठोंक दो, तो पुलिस मुख्यमंत्री जी को खुश करने के लिए ठोंक रही है और कहीं कहीं जनता भी रिएक्शन में पुलिस के साथ वही बर्ताव कर रही है। तो इस तरह का अराजकता का माहौल देश की आज़ादी के बाद कभी नहीं हुआ था इस प्रदेश के अंदर, देश के अंदर, जो आज योगी जी की सरकार में है।